नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं हमारा बेहद खास कार्यक्रम। मैं हूं आपके साथ चित्रा शर्मा। सबसे पहले सर्वधर्म संगम टी.वी. चैनल के सभी दर्शकों को जन्माष्टमी पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। चलिए अब आज के इस खास कार्यक्रम की विधिवत हम शुरुआत करते हैं और मिलकर स्वागत करेंगे विश्वविख्यात ज्योतिषाचार्य कपिल महाराज जी का। महाराज जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जय माता की, हरे कृष्णा।
हरे कृष्ण। और सबसे पहले आपको भी जन्माष्टमी की बहुत शुभकामनाएं।
आपको भी बहुत बहुत शुभकामनाएं।
धन्यवाद। महाराज जी, सबसे पहले आपसे मैं यही पूछना चाहूंगी कि जन्माष्टमी जो कि अष्टमी तिथि को पड़ती है हमेशा, तो जन्माष्टमी और अष्टमी तिथि का आपस में कनेक्शन क्या है, इसका लिंक क्या है? क्यों श्री कृष्ण भगवान ने अपने जन्म के लिए अष्टमी को ही चुना?
बहुत अच्छा प्रश्न है आपका ये। देखिए, इसमें बहुत से लोगों की बहुत सी हैं। सबसे पहले भगवान कृष्ण का जन्म जो हम मानते हैं वो भाद्रपद महीने के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को होता है। साथ ही उसके साथ मेल खाना चाहिए रोहिणी नक्षत्र, जिसमें भगवान का जन्म हुआ था। जब ये चीज़ें इकट्ठी होती हैं तब हम जन्माष्टमी का उत्सव मनाते हैं, उनका पर्व मनाते हैं, कृष्ण श्री कृष्ण के जन्म का उत्सव मनाते हैं। क्योंकि भगवान कृष्ण ने इस धरती में ऐसी ऐसी लीलाएं रची हैं जो लोगों को आनंद से भरपूर कर देती है, सरोबार कर देती हैं। अब अष्टमी तिथि भगवान ने क्यों चुनी? अगर आप ध्यान दीजिए तो हमारे दो पक्ष होते हैं, कृष्ण पक्ष, एक शुक्ल पक्ष, और अष्टमी तिथि ये दोनों पंद्रह दिन की होती है। पूर्णिमा से अमावस्या, अमावस्या से पूर्णिमा। तो अष्टमी तिथि इन दोनों के बीच में आती है। कितना उत्तम, जो चीज़ बीच में किसी चीज़ को बैलेंस कर रही हो वो एक बैलेंस करती है, क्योंकि बीच में उसका सूत्रधार हो जाता है। ऐसे अष्टमी तिथि का महत्व इतना बढ़िया है कि अगर इसको बहुत डीप में जाएं तो वास्तविकता जो है और अनदेखे पहलुओं के, मतलब जो दिख रहा है और जो नहीं दिख रहा, दोनों पहलुओं का बहुत सही तालमेल होता है। ऐसे ही भौतिक सुखों का और आध्यात्मिक सुखों का, मतलब जो दृश्य भी हैं और जो अदृश्य हैं, क्योंकि आध्यात्मिक अदृश्य होता है, भौतिक जो हम देख सकते हैं हमारे मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड, और जो अदृश्य होते हैं आध्यात्मिक जो हम नहीं देख सकते उसका आनंद परिभूत होते हैं। तो उन दोनों का बहुत ज़बरदस्त तालमेल है, क्योंकि वो अष्टमी तिथि इधर भी और उधर भी, एक कृष्ण पक्ष एक शुक्ल पक्ष, तो दोनों के बीच में भगवान कृष्ण भी तो हमारे ऐसे ही थे, हमारे नटखट नंद गोपाल भी तो ऐसे थे। एक तरफ महान योगी और एक तरफ भौतिक संसार में राजा तक बने, द्वारकाधीश बने। एक तरफ लीलाएं रचे और एक तरफ लोगों को उस प्रेम के अथाह प्रेम में बहा दिया जिसको सिर्फ आप अनुभूत कर सकते हैं।
एक तरफ वो महान शिक्षक रहे, कितना बड़ा गीता जैसा ज्ञान दे दिया, लोगों को प्रेम श्रद्धा भावना का महत्व सिखा दिया, और एक तरफ सबसे बड़े राजनीतिज्ञ भी बने, उनसे बड़ा राजनीतिक महाभारत का युद्ध सबसे बड़ा उदाहरण है, कृष्ण जी की लीलाओं पे और राजनीति पे चल गया। तो इसी तरह से आध्यात्म की प्रेरणा के साथ शिक्षक और राजनीतिज्ञ होना, वही अष्टमी तिथि दिखाते हैं कि वही हमारे भी ऐसे ही होना चाहिए, दोनों गुण हमारे में होना चाहिए, दृश्य भी और अदृश्य भी। तो वो सारोबार हमारे भगवान कृष्ण में है। हर चीज़ का सुख, इसलिए अष्टमी क्योंकि दोनों के बीच में है, पूर्व तिथियों को बीच में बैलेंस करके चलती है, इसलिए भगवान कृष्ण ने उसका जन्म इतना देखिए कितनी इंपॉर्टेंस दे दी उस तिथि को।
देखिए, तो अब जिन लोगों के जहन में ये ख्याल आता है, जिनको ये लगता है कि भाई अष्टमी का दिन ही भगवान श्री कृष्ण ने क्यों चुना अपने जन्म के लिए, तो उसके पीछे कहानी क्या रही है, क्या लॉजिक रहा है, ये अभी अभी महाराज जी ने हम सभी को बताया है। अच्छा महाराज जी, जब जन्माष्टमी पर्व की हम लोग बातें करते हैं तो हम ये सोचते हैं कि भाई क्या विधि विधान होना चाहिए श्री कृष्ण की पूजा अर्चना करने के लिए, उनको क्या अर्पित करना चाहिए, किस तरह से पूरा विधि विधान तरीके से हम श्री कृष्ण की पूजा करें, अर्चना करें, आराधना करें, ताकि उनका आशीर्वाद, उनकी अनुकंपा सदैव हम सभी पर बरसती रहे। तो ये विधि विधान तरीका क्या होना चाहिए, ये मैं चाहती हूँ कि थोड़ा सा आप हम सभी को समझा दें।
चित्रा जी बहुत उत्तम। सबसे उत्तम तो होता है कि भगवान कृष्ण की हम षोडशोपचार करें, जो हमारी सोलह तरह के उपचार होते हैं भगवान कृष्ण को उप, वो उत्पन्न करें। उसमें मैं शॉर्ट में ही बताऊंगा क्योंकि ये बहुत नहीं तो बहुत लंबा हो जाता है।
जी हाँ।
पहले ध्यान किया जाता है भगवान कृष्ण का, फिर उनका आवाहन किया जाता है, उसके बाद उन्हें आसन अर्पण किया जाता है, उन्हें पाद्य दिया जाता है, फिर उन्हें अर्घ दिया जाता है, उसके बाद उनको आचमन कराया जाता है। जल देखिए, जैसे हम कुल्ला करते हैं या थोड़ा जल पीते हैं, सिप मारते हैं, वो आचमन कराया जाता है। उसके बाद उन्हें स्नान कराया जाता है, स्नान के बाद उन्हें वस्त्र अर्पण करिए, वस्त्र के बाद उन्हें यज्ञोपवीत दीजिए। ये एक विधि, एक ऐसे हमारे ऋषि मुनियों ने पूरा षोडशोपचार को बनाया है। यज्ञोपवीत देने के बाद उन्हें गंध दीजिए, मतलब उन्हें सुंदर सुंदर इत्र दीजिए, उनको वो सब कीजिए। गंध पुष्प देने के बाद उन्हें आवरण आभूषण दीजिए, उनको श्रृंगार कीजिए आभूषणों से, एक विधि होती है। उसके बाद उनको नाना तरह के परिमल द्रव्य दीजिए, मतलब सुगंधित स्टफ्स उनको प्रदान, इत्र, परफ्यूम्स, सुंदर सुंदर ऐसी चीज़ें उनको अर्पण कीजिए। उसके साथ उन्हें पुष्प अर्पण कीजिए, माला अर्पण कीजिए। ये अगर आप ध्यान दीजिए एक प्रॉपर सिस्टम है, एक के बाद एक इसका सिस्टमेटिक इसको बनाया गया है, ये नहीं कोई पहले हो जाएगा बाद में नहीं, इसको इसी श्रेणी में चलना पड़ता है। पुष्प के बाद उनका अथा पूजन होता है, उनके बॉडी पार्ट्स की पूजन होती है, जैसे कंधे का, हाथों का, चरणों का, इस तरह से होता है। साथ ही उसके बाद उनको धूप दिया जाता है, मतलब धूपम, जो हम सुगंधित धूप होते हैं, अगरबत्ती हम लोग इस्तेमाल नहीं करते, आपको पता होता है पूजा में, क्योंकि अगर उसमें बांस का होता है, धूपम दिया जाता है।
हम्म, हम्म, जी हाँ, जी हाँ। जी हाँ।
फिर उसके बाद उनको दीप दिया जाता है, मतलब दीप जला के उनको अर्पण किया जाता है, उनको दीप पूजा की जाती है। फिर उनको नैवेद्य अर्पण किए जाते हैं।
उनको सुंदर सुंदर चीज़ें उनके सामने प्रसाद के नैवेद्य अर्पण किए जाते हैं। फिर उनको तांबूल दिया जाता है, मतलब एक पान का बीड़ा बना के उनको अर्पण किया जाता है। फिर उनको दक्षिणा दी जाती है। दक्षिणा के बाद उनका महानिरंजन मतलब उनकी आरती की जाती है। आरती के बाद उनसे क्षमा पर, मतलब एक प्रदक्षिणा करते हैं, पहले उनकी पूरी परिक्रमा करते हैं और उसके बाद उनसे परि, उनके क्षमा प्रार्थना करते हैं। ये होता है षोडशोपचार पूजन, जो भगवान कृष्ण का एक विधिवत पूजन किया जाता है।
हम्म। देखिए, हम सभी लोग दर्शकों ये तो जानते हैं कि भाई भगवान श्री कृष्ण को खुश करने के लिए, प्रसन्न करने के लिए हमें विधि विधान तरीके से जो है उनकी पूजा पाठ करनी चाहिए, लेकिन वो विधि विधान होना क्या चाहिए, क्या उसका क्रम है, किस क्रम से हम जो है पूजा पाठ करें जिससे श्री कृष्ण की जो अनुकंपा है सदैव हम सभी पर, हमारे पूरे परिवार पर बरसती रहे, पूरे संसार पर बरसती रहे। आज वही क्रम यहाँ पर महाराज जी ने हम सभी को समझाया है। बस अब ये जो क्रम वाइज बताई गई है पूजा अर्चना, पूजा पाठ वगैरह, ये सभी चीजें आपको फॉलो करनी है जन्माष्टमी के पर्व पर, ताकि श्री कृष्ण जो हैं जल्द से जल्द प्रसन्न हो सकें और अपना आशीर्वाद आप सभी पर बरसा सकें। अच्छा, ये तो विधि विधान हो गया उनको प्रसन्न करने के लिए, पूजा पाठ करने के लिए। अच्छा महाराज, ये जो क्रम आपने बताया है, अब सुनने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं आजकल हमारे समाज में, आजकल का परिवेश ऐसा चल रहा है कि समय की बहुत पाबंदी हो जाती है, बड़ी कमी हो जाती है समय की। अब जो लोग इस क्रम से पूजा पाठ कर सकते हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन जो लोग इसे फॉलो करने में थोड़े से असमर्थ हैं किसी भी वजह से, चाहे समय की कमी है या चाहे सेहत उनकी ठीक नहीं है या चाहे संसाधन नहीं वो जुटा पाते हैं, तो क्या कोई शॉर्ट तरीका है, क्या कोई इसका आसान रूप है जिसको अपनाकर हम पूजा पाठ कर सकें?
बिल्कुल है। हमारे भगवान कृष्ण इतने, मैं बढ़िया कहूँगा, इतने हैं जिन्हें अपने भक्तों के सिर्फ प्रेम से रीझ जाते हैं, भाव से रीझ जाते हैं। तो अगर आप में वो भाव है तो इस षोडशोपचार की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। क्या करिए आप, सुबह उठिए, स्नान ध्यान कीजिए, अपने मंदिर को सुंदर से सजाइए। जिनके पास छोटे लड्डू गोपाल ठाकुर जी हैं, भगवान कृष्ण हैं, क्योंकि लड्डू गोपाल उनके स्वरूप बहुत सौम्य बाल रूप माने जाते हैं। तो आप स्नान कीजिए, शुद्ध वस्त्र पहनिए, अपने मंदिर को बुखारिए, उसको सजाइए, उसके बाद भगवान का स्नान कराइए, दूध स्नान कराइए, पंचामृत स्नान कराइए, जल से स्नान कराइए। उसके बाद उनको नए वस्त्र पहनाइए, क्योंकि वो नए वस्त्र आप जैसे आपके अपने बच्चे का बर्थडे होता है, आप कितने शानदार तरीके से कपड़े खरीदते हैं, उसको सजाते हैं, उस तरह भगवान को नए वस्त्र पहनाइए, उनका श्रृंगार कीजिए, आभूषण सजाइए, फिर उनको इत्र लगाइए, फूल माला पुष्प अर्पण कीजिए। साथ में जब करें तो धूप दीप नैवेद्य प्रदान करके जो आप प्रसाद बनाते हैं, प्रसाद बनाइए और भगवान को अर्पण कीजिए। और रात को जब 12 बजते हो, कृष्ण का जन्म अर्धरात्रि में हुआ था, रोहिणी नक्षत्र में हुआ, तो रात के 12 बजे थोड़ी देर पहले उसको कवर कर दीजिए, उनके पालने में उनको विराजमान कीजिए, क्योंकि झूले में काल हमारे कहना हमारे लड्डू गोपाल बाल गोपाल झूलते हैं, तो उनको झूले में विराजमान कीजिए, सुंदर सुंदर भजन कीर्तन कीजिए, भगवान के नाम जाप कीजिए, विष्णु सहस्त्रनाम का जाप कीजिए, हरे रामा हरे कृष्णा का जाप कीजिए, मनु भगवते वासुदेवाय का जाप कीजिए। उनको पालने में झुलाइए, जैसे माँ अपने बच्चे को झुलाती है, जैसे पिता अपने बच्चे को झुलाते हैं, उस तरह उस झूले को झुलाइए। और रात के बारह से दो चार थोड़े दिन मिनट पहले उसको कवर कर दीजिए। और रात के बारह बजे शंखों के घड़ियालों की आवाज़ों के साथ भगवान का आवरण हटाइए और भगवान का जन्म उत्सव मनाइए, उनकी आरती कीजिए, उनको भोग लगाइए। और इसी तरह बहुत सरल तरीके से, वो भगवान तो हमारे बड़े प्रिय हैं, बहुत सौम्य हैं, बहुत सीधे हैं, बड़े आपके प्रेम से रीझ जाते हैं, तो सरल तरीके से आप ऐसे कीजिए और प्रभु का जन्म का उत्सव मनाइए।
चलिए देखिए, तो सरल तरीका आप लोग जानना चाहते थे, अब सरल तरीका भी आपके समक्ष है। इस सरल तरीके से भी आप श्री कृष्ण के जन्म का उत्सव भरपूर तरीके से मना सकते हैं, बहुत हर्षोल्लास के साथ मना सकते हैं। अच्छा, भोग की बात यहाँ पर महाराज जी आपने की कि भाई 12 बजे जो है जब आप पर्दा हटाते हैं, श्री कृष्ण का जन्मोत्सव मनाते हैं और उसके बाद उनको भोग अर्पण अर्पित किया जाता है। तो उनका जब भोग बनाया जाए, जब उनका प्रसाद बनाया जाए, तो उसमें क्या-क्या चीज़ें शामिल करनी चाहिए? क्योंकि अमूमन जब भी ये बात आती है प्रसाद बनाने की, तो बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको ध्यान में रखना पड़ता है। ये नहीं कि मन मर्जी का कुछ भी आपने बना लिया और वो ईश्वर को आपने चढ़ा दिया। ईश्वर को जो अत्यंत प्रिय है, अब ऐसे ही श्री कृष्ण को जो अत्यंत प्रिय है, वो क्या-क्या सामग्रियां हैं, क्या-क्या चीज़ हैं जिनके मिश्रण से हम ये भोग तैयार करें?
चित्रा जी बहुत उत्तम सवाल, क्योंकि आज के वक्त में हम देख रहे हैं कि एक नया ट्रेंड शुरू हो गया कुछ साल से, केक काटने लग गए हैं।
जी हाँ।
ये तो बिल्कुल ही गलत है, कभी नहीं करना चाहिए, क्योंकि प्रभु को वो दीजिए जो आप खुद बनाते हैं, क्योंकि भगवान प्रसाद के नहीं, आपके भाव के भूखे हैं। अब जब वो प्रसाद आप खुद बनाते हैं तो उसमें प्रेम, भाव, वात्सल्य भरा होता है और सबसे शुद्ध हो जाता है। भगवान का सर्वोपरि भोग है माखन और मिश्री, तो वो तो ज़रूर होना चाहिए। जिस वक्त आवरण उठाए आरती करें, पहला भोग भगवान को माखन मिश्री का लगाना चाहिए, क्योंकि उससे बढ़ के भगवान को कुछ प्रिय नहीं होता। साथ में पंचामृत लगाइए। पंचामृत में दूध हो, थोड़ा सा गंगा जल हो, दही हो, तुलसी के पत्र हो और शहद हो, ये पांच चीज़ें आके पंचामृत के भगवान को भोग लगाइए। उसके बाद भगवान को पिंजीरी बहुत पसंद है।
जी।
पिंजीरी वो नहीं जो आप खाती हैं, वो धनिए की पिंजीरी हो, देसी घी में भूनिए, थोड़ा मेवा डालिए, उसको थोड़ा सा अच्छा हेल्दी बनाइए। और वो धनिए की पिंजीरी एक तो व्रती है, भगवान को अत्यंत प्रिय है, बनाइएगा खुद, रेडीमेड नहीं, क्योंकि पता नहीं आप वो बात, वो रेडीमेड चीज़ें जो बनी बनाई लेते हैं उसमें प्रेम नहीं आता। भगवान आपका प्रसाद नहीं खाते, भगवान आपका प्रेम लेते हैं, आपका भाव लेते हैं, आपकी भावना और श्रद्धा लेते हैं। तो पिंजीरी लेके आप भगवान के भगवान को भोग लगाइए। साथ में मखाने होते हैं, मीठे मखाने होते हैं, देसी घी में तल के, चाशनी में डुबो के, वो लगाइए। फलों का भोग लगाइए। हो सके तो घर में मावा के पेड़े बनाइए। ये कुछ चीज़ें होती हैं जो भगवान को अर्पण की जाती हैं। अगर आप कुछ भी करने में समर्थ नहीं हैं तो थोड़ा सा माखन मिश्री लीजिए, भगवान को याद कीजिए और अपने उनको ना कंधे प्यारे से कान्हा को प्रेम पूर्वक भोग लगाइए, क्योंकि माखन मिश्री के आगे तो भगवान को कुछ भी पसंद नहीं आता। तो आपके भाव को इतने प्रेम से वो ग्रहण करेंगे कि वही अमृत समान हो जाएगा।
जी हाँ।
चलिए, तो अब किस प्रकार से भोग आपको लगाना है कन्हैया जी को, श्री कृष्ण भगवान को, ये बातें भी यहाँ पर महाराज जी ने आपको बता दी है। आप धनिया की पंजीरी उनको भोग लगा सकते हैं। साथ ही साथ सबसे पहले जो आपको भोग लगाना है जन्माष्टमी वाले दिन, वो आपको लगाना है माखन और मिश्री का, जो कि भगवान श्री कृष्ण को, लड्डू गोपाल जी को अत्यंत प्रिय है। तो माखन और मिश्री के भोग के बाद आप उनको पंचामृत दे सकते हैं भोग में, और साथ ही साथ धनिए से जो पंजीरी बनाई जाती है वो भी आप अर्पित कर सकते हैं भगवान श्री कृष्ण को। इसके अलावा महाराज जी, जन्माष्टमी वाले दिन और क्या-क्या ऐसी बातें हैं जिनका कि एक भक्त को, श्री कृष्ण के भक्त जो हैं उनको ख्याल रखना चाहिए और उस दिन उन बातों को फॉलो करना चाहिए, ऐसी और क्या-क्या खास बातें हो सकती हैं?
भगवान कृष्ण का जन्म मतलब हमारे कष्टों का हरण, निवारण सब होता है। उनके भक्तों को उनके श्रृंगार, उनको सजाना, उनके वस्त्र, प्रसाद में ही समय व्यतीत करना चाहिए, bhajan satsang करना चाहिए, उनके नाम का जाप करना चाहिए, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करना चाहिए। क्योंकि जब भगवान कृष्ण का जन्म हुआ था तो मथुरा जैसी नगरी में सात ताले खुल गए थे और वो जाके इतनी हर्षोल्लास वासुदेव जी को प्राप्त हुआ था। वही हर्षोल्लास नंद गांव में जाके नंद गांव यशोदा मैया को प्राप्त हुआ था। तो वो तो हर्षोल्लास लेके पैदा होते हैं, सब कष्टों को दूर कर देते हैं। तो उनका bhajan कीजिए, satsang कीजिए, उनके नाम जाप में समय व्यतीत कीजिए, रात्रि के समय जरूर कीजिएगा, क्योंकि वो जन्म है। आप अपने बच्चे का बर्थडे कितने हर्षोल्लास से मनाते हैं ना, पार्टियां करते हैं, केक काटते हैं, नाचते हैं, गाते हैं, तो वैसे ही भगवान कीजिए। भगवान को और भगवान कृष्ण को तो वैसे ही वो तो संगीत प्रिय हैं, रास रचयिता हैं, आपके प्रेम में जीतते हैं, तो सबसे नाचिए, गाइए, bhajan कीजिए, उनके नाम का जाप कीजिए। कुछ जैसे हैं, जैसे गीता के अंत में एक श्लोक है, यत्र योगेश्वर कृष्णा यत्र पार्थो धनुधरा तत्र श्री विद्याभूति ध्रुवा नीतिर्मतिर्ममा। इस मंत्र का जाप कीजिए उस दिन रात को, देखिए आपकी जिंदगी वाले हर कष्ट का निवारण हो जाएगा। आपके बिगड़े काम ऐसे भगवान कृष्ण सवार देंगे कि आप सोच ही नहीं सकते।
जी हाँ, और महाराज जी बहुत सारे लोगों से मैंने ये भी सुना है, अब चूंकि भगवान श्री कृष्ण को राधा रानी का नाम अत्यंत प्रिय है, अपने नाम से ज़्यादा उनको राधा रानी का नाम प्रिय है, तो जो भक्त और कुछ भी नहीं कर सकते, मान लीजिए किसी और मंत्र का उच्चारण नहीं कर सकते हैं या satsang करने में असमर्थ रहते हैं, तो अपने घर बैठे-बैठे राधे कृष्ण राधे कृष्ण का जप यदि किया जाए तो वो कैसा रहे?
बहुत उत्तम। देखिए भगवान, मैंने ऐसे पहले भी कहा, भगवान किसी चीज़ के भूखे नहीं, वो आपके भावना के, आपके भाव के भूखे हैं। राधे कृष्ण राधे कृष्ण, राधे का मतलब क्या हुआ? हमें राह दिखाने वाली, जो हमें कृष्ण से मिला दे, कृष्ण के पास जाने की राह दिखा दे, वो राधे हैं। क्योंकि उनको अत्यंत प्रिय राधे रही, जिनने उनके रोम रोम में राधा कृष्ण कभी अलग हुए ही नहीं।
राधा कृष्ण तो एक हैं, एक ही में समाये दो चीजें हैं, नाम अलग है। जो कृष्ण से मिलने का राह दिखा दे वो राधे। तो इसलिए आप कुछ नहीं कर सकते तो राधे कृष्ण राधे कृष्ण करते रहिए। आप कुछ नहीं कर सकते कृष्णा कृष्णा जपते रहिए, गोपाला गोपाला जपते रहिए, सबसे उत्तम होता है। का जैसे आपको बताया कृष्ण आपके भाव के भूखे हैं, तो उस भाव को प्रकट कीजिए, उस सौम्यता को, अपने अंदर के उस प्रेम को भगवान पे निछावर कीजिए, प्रकट कीजिए, तो भगवान तो अपने आप ही रीझ जाते हैं।
जी हाँ।
भगवान नहीं देखते, क्योंकि कृष्ण भगवान ने सबसे बड़ा उदाहरण दिया था कि मैं किसी शास्त्रों से नहीं जीता जा सकता, मुझे जीतना है तो आपका प्रेम बहुत है। गोपियों को तो कुछ आता ही नहीं था, अनपढ़ थी, गाँव की ग्वालिनें थी, लेकिन भगवान कृष्ण की सबसे प्रिय रही। राधा रानी भी में से एक है। तो गोपियों ने जीता कैसे? सबने कृष्ण को पति रूप में देखा, उनके साथ रास रचाई, कृष्ण के साथ लीलाएं रचती थी, माखन चुराते थे, नाच नचाते थे, चीर चुराते थे। क्यों? उनका भाव था, उनका प्रेम था। तो आपका प्रेम होना चाहिए। तो आप चाहे राधे कृष्ण कहिए, चाहे कृष्ण कृष्ण चाहिए, आपके भगवान आपके हैं।
तो देखा दर्शकों आपने, भगवान आपकी किसी वस्तु के भूखे नहीं हैं, वो आपके भाव के भूखे हैं, आपके प्रेम, आपके स्नेह के भूखे हैं। यदि सच्चे मन से, सच्ची आस्था से, सच्चे श्रद्धा भाव से, पूरी भक्ति भाव से आप एकांत में बैठकर राधे कृष्ण राधे कृष्ण का जाप करें या कृष्ण कृष्ण का भी जाप करें, तो भी ईश्वर की पूरी पूरी अनुकंपा, उनका संपूर्ण आशीर्वाद आप पर बरसना शुरू हो जाता है। और जब ईश्वर का आशीर्वाद आप पर बरसता है तो आप मान करके चलें कि कष्ट आपके जीवन से दूर हो जाते हैं और खुशियां आपके जीवन से स्वतः ही जुड़नी शुरू हो जाती हैं। तो श्री कृष्ण के जन्म का उत्सव जन्माष्टमी बहुत ही हर्षोल्लास के साथ मनाएं। इस दिन किस तरह से प्रसाद बनाना है, किस तरह से भोग अर्पित करना है और श्री कृष्ण को किस तरह से याद करना है, किस विधि विधान से उनकी पूजा अर्चना करनी है, ये सारी बातें आज इस कार्यक्रम से, आज इस मंच के द्वारा आपको बताई गई हैं। तो उम्मीद करते हैं कि इसी तरह से आप आज का ये पर्व यानी जन्माष्टमी का पर्व हर्षोल्लास से मनाएंगे। महाराज जी, क्या कुछ और बातें हैं जो आप हम सभी से कहना चाहें, शेयर करना चाहें?
बिल्कुल, जैसे समय की बहुत आ, सीमा होती है, इसी से अब हमारा समय हमें ज़्यादा दे रहा है, हमें टाटा बाय बाय करने का, इजाज़त लेने का।
जी हाँ। <laughs> जी।
तो अंत में मैं एक बात और जोड़ना चाहता हूँ कि हमारे समाज में कुछ ऐसे लोग भी होंगे जो शायद कुछ भी ना कर पाएँ, पॉकेट अलाउ नहीं कर रही या आर्थिक स्थिति ऐसी नहीं है, क्योंकि अभी हम इतने बड़े कोरोना से निकले हैं, बहुत बुरे हाल से निकले हैं।
जी हाँ, जी हाँ, या स्वास्थ्य उनका ठीक नहीं है।
तो कुछ लोग ऐसे बिल्कुल स्वास्थ्य ठीक नहीं है, कुछ नहीं बना पा रहे, तो सबसे उत्तम मानसिक पूजा कीजिए। आप जो भगवान को अर्पण करना चाहते हैं, नेत्र बंद कीजिए और अपने मन में और मस्तिष्क में उसका ध्यान करके भगवान को भोग लगा दीजिए। माखन मिश्री सोचिए और सोचिए और उसका ध्यान कीजिए और अपने मानसिक तौर पे भगवान को माखन मिश्री खिलाइए।
आप अंतरात्मा से जितना उसके जुड़ के खिलाएंगे, प्रेम से खिलाएंगे, आप महसूस करेंगे कि भगवान वो खा रहे हैं। क्योंकि मानसिक पूजा सबसे उत्तम पूजा मानी जाती है, क्योंकि अंतरात्मा से निकलती है। इसलिए चिंता मत कीजिए कि आपके पास धन नहीं है, आप माखन मिश्री नहीं ला पाए, आप चूरमा नहीं बना पाए, या आप फल नहीं ला पाए, यहाँ तक कि आप श्रृंगार भी अगर भगवान ना करे, ऐसी परिस्थिति आ जाती है कि तो वो मानसिक अर्पण कर दीजिए। भगवान का श्रृंगार अपने मन से, अपने मस्तिष्क से ध्यान लगा के दीजिए, सबसे उत्तम पूजा मानी जाती है।
जी हाँ, यानी मानसिक तौर पर यदि आप ईश्वर की शक्ति के साथ, ईश्वर के नाम के साथ खुद को जोड़ दें तो इससे उत्तम पूजा और कोई नहीं मानी जाती है। इसलिए चिंता किसी प्रकार की आपको नहीं करनी है। अगर आप कुछ भी करने में सक्षम नहीं हैं तो मानसिक तौर पर आप खुद को ईश्वर को समर्पित कर दीजिए, उनकी पूजा अर्चना कीजिए और फिर आप देखिएगा कि जीवन में किस तरह से परिवर्तन, सकारात्मक परिवर्तन आप सभी के आ जाता है। फिलहाल यहाँ पर वक्त कह रहा है कि कार्यक्रम को यहाँ पर हमें विराम देना है। महाराज जी, आप हमारे साथ जुड़े और जन्माष्टमी पर्व को लेकर इतनी अच्छी और मधुर बातें आपने हम सभी को बताई हैं, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद। राधे कृष्ण।
नमस्कार। राधे कृष्ण। राधे कृष्ण दर्शकों।
सर्वधर्म संगम, धर्म के सच्चे प्रहरी।